सबके जीवन में भागदोड़ लगा रहता है, लेकिन इस भागदोड़ वाली जिन्देगी में आप अपने लिए कितना टाइम निकाल बाते हो। इस प्रॉफिट लॉस वाली जिन्देगी में दोस्तों खुद के लिए टाइम निकालना भी जरूरी है, क्यूंकि वैस्तता आपको ही एक दिन निगल लेगी और आप देखते ही रह जाओगे। आज हम दस ऐसा तरीका आपको बताएंगे जिससे की आप एक सुखद एवंग स्वस्त जिन्देगी जी सके। नमस्कार दोस्तों, गे निउस में आपका स्वागत है। आप लोग जो हमारे चैनल पे नए आये हैं, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। जी हाँ दोस्तों, बाहर घूमना या फिर बीच बीच में छोटे छोटे टूर पे जाना आपके मन को थोड़ा शांध रखता है। शांध दिमाग आपके क्रियेटिविटी और काम में तेजी ला सकता है। हम सब को पता है कि एक्सेसाइज स्वास्त के लिए अच्छा है, लेकिन करते बहुत कम हैं, और करते भी होंगे तो कंसिस्टेंट नहीं रहते। एक्सेसाइज हमारे दिमाग को तेज रखने, खुद को स्मार्ट बनाने में और खुश रखने से लेकर अच्छा नींद प्रदान करने में सहायता करता है। एक स्टडी के अनुसार रोज एक्सेसाइज करने वाला इंसान का गड़ आयू 70 साल से जादा होता है। एक्सपर्ट के अनुसार हमारे जीवन के खुशियों का एक सबसे बड़ा कारण है रिलेशन्सिप्स। आप जितना लोगों के साथ मिलोगे, अपने परिवार के साथ समय बिताओगे, आपको उतना ही काम करने का उच्छा मिलेगा। अकेला भरा जिन्दगी, हार्ट अटक, स्ट्रोक और डाबेटीज जैसा बिमारी ला सकता है। तो दोस्तो, समाज को थोड़ा टाइम दीजिए और अपने जिन्दगी को बेहतर बनाने में थोड़ा सा मदद कीजिए। दोस्तो, जिन्दगी में दूसरे को उसके काम के लिए सराना एक महान कामों में से एक माना जाता है। बहुत कम लोग होते हैं जो दूसरे का अच्छा और उच्छ विचार वाले काम के लिए उत्साह देते हैं। अभार प्रकाट करना आपको घर और समाज में एक उचा स्थान देने में मदद करता है। ध्यान या फिर योगा आपको एक बहतर जिन्दगी देने में मदद करता है। योगा आपके स्ट्रेस, डिप्रेशन और गुसे को कम करता है। जिससे आपका वैवाहर, आपके स्वास्त को हमेशा बेहतर रखता है। पूरी राज जागने के बाद आपने देखा होगा आपका चिन्ता और शरीर में एक अजीव सा परिवर्तन आता है। बाद बाद में गुस्चर होने से लेकर चीर-चीराहट होने लगता है। अच्छा निंद होने वालों का शरीर और मन हमेशा स्वास्त रहता है। इससे दिमाग में सकारात्मक सोच बढ़ती है। जिन्देगी एक समय सुचित होती है। नई भाषा, नया गाना या फिर अपने सोच को वास्तविक रूप देने का प्रयास करते रहना आपके दिमाग को बहतर बनाता है। आपकी इच्छा शक्ती आपके काम के रुकावट को दूर करने में और जीवन के कामियवी में मदद करेगा। नहीं तो जीवन के आखरी समय में सिर्फ अपसोच करने के सिवा और कोई चारा नहीं रहेगा। जो इंसान अपने कश्ट को अपने हसी से उड़ा सकता है, वो एक स्वस्त जिन्देगी का अधिकारी होता है। हसी आपके स्ट्रेस गुसा को कम कर सकता है। इम्यूनी सिस्टम जिसको हम पेड का पाचन प्रक्रिया बोलते हैं, उसे हार्ट एटक और स्ट्रोक होने का चांसेस कम करता है। यह विटामिन जैसा काम करता है, जिससे आपको समाजिक व्यवार अच्छा रखता है। हाथ मिलाना, गले लगना, आपके समाजिक व्यवारों को सुधारता है। इससे आपका पाचन पक्रिया ठीक रहने से लेकर कैंसर तथा हार्ट एटक जैसा गंभीर बीमारियों से छुटकारा दे सकता है। दोस्तो, हमें हमेशा जिन्देगी में आशावादी रहना चाहिए। आशावादी इंसान कुछ भी कर सकता है। उसे जिन्देगी में आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर बटन दिवाना ना भूले। या फिर आपको कोई बात कहनी हो तो कमेंट बक्स में लिखना मत भूले। देखने के लिए धन्यवाद।